हेलो हाय नमस्ते and a very warm welcome. Try to take two मैंने क्या गड़बड़ कर दी है, दोबारा करते हैं। हेलो हाय नमस्ते and a very warm welcome to IKEA and my channel. तो आज हम आए हैं Ikea और आप लोग को तो हमेशा से पता है कि मैं Ikea कभी नहीं गई हूँ। इंडिया में बहुत सारे स्टोर्स हैं, अंदर आते ऐसे ही लग रहा है किसी के घर में आ गए हैं, बट आपको ऑनेस्टली पता चलेगा कि यहाँ का कॉन्सेप्ट ये होता है कि वो छोटे छोटे एरियाज़ को एग्जैक्टली वैसा बनाते हैं जैसे कि आप घर में लगा पाओ और फिर आपको आइडिया मिलता है। मुझे काफ़ी ऑनेस्टली काफ़ी क्रिएटिव, काफ़ी मज़ेदार और मतलब बहुत अच्छा लगा ये पूरा कॉन्सेप्ट। और बजट फ्रेंडली भी है क्योंकि यूके में वैसे जनरली काफ़ी महंगा है, बट सेम टाइप का वही है कि जितना फर्नीचर इंडिया में मिलता है उतने का ही है, but well put up, well like taken up. तो चलो अब आगे देखते हैं। अब जैसे कि ये किसी का बनाया है उन्होंने लिविंग एरिया टाइप का या सोशल हब का, जहाँ पे पूरा टेबल है, सोफाज एंड एवरीथिंग, पीछे थोड़ा सा किचन एरिया दे दिया है। अब ये किसी का किचन एरिया बनाया है जहाँ पे आराम से आपको स्टूल्स दिए गए हैं, किसी का साइड में सोफ़ा और बेड है, तो ये पूरा स्टूडियो अपार्टमेंट का पूरा एक स्ट्रक्चर बनाया है। अब आगे आओगे तो यहाँ पे मतलब इतना बड़ा है कि अगर आप एक बार एंटर करते हो ना Ikea तो कम से कम आपके दो तीन घंटे तो कहीं नहीं जाने वाले, मैं बता रही हूँ, क्योंकि एक ही एंट्री और एक ही एग्जिट है। आप छोटा-छोटा करके थोड़ा सेक्शन हटाओगे भी तो भी मेजरली आपको कवर करके जाना ही पड़ेगा। बट मज़ेदार भी है क्योंकि आप बहुत सारी नई चीज़ें देखते हो, टेबल चेयर कैसे कैसे हैं, कैसे कैसे आप रख सकते हो, और मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये पूरा कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे जैसे कि इन्होंने ये ऊपर का रूम बनाया हुआ था किसी का, तो वो छत से ग्रीन एरिया बनाया हुआ है जहाँ से लाइट आएगी, तो लॉजिक ये है कि आपके प्लांट्स वहाँ रखे रहेंगे, ठीक है। एक छोटा सा ऊपर रूम बना दिया, उसमें गेस्ट रूम बना लो, कुछ भी कर लो, वहाँ पे पेंटिंग का सेक्शन बनाया है उन्होंने। फिर अभी ये हम आए थे, यहाँ पे बहुत सारे बेड्स और ये सब था, और ये पूरा एक स्ट्रक्चर बनाया उन्होंने किसी के कमरे का, लिविंग एरिया का। तो मुझे काफ़ी मतलब यूनिक लगा, काफ़ी नया लगा, क्योंकि हमारे इंडिया में ऐसा नहीं होता है, हमें खुद ही दिमाग में लगाना यूज़ करना पड़ता है या फिर आर्किटेक्ट से बोलना पड़ता है, राइट। तो ये वाला पर्टिकुलरली मेरे को बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत स्मार्ट लग रहा था, कॉम्पैक्ट है ऑल्दो बट अच्छा है। और यहाँ पे मैं बीच बीच में कोशिश कर रही थी कि अपने आप को ले पाऊँ, बट इतने सारे लोग आसपास थे तो थोड़ा सा ऑकवर्ड भी हो ही रहा था। बट येस, हम थोड़ा सा घूमे फिरे क्योंकि हम लोग पूरे घर का फर्नीचर देख रहे हैं, तो वहाँ पे हम वो अलमीराज देख रहे हैं, फिर हम देख रहे हैं उस अलमीराज के साथ मैचिंग चेयर क्या रखेंगे, टेबल क्या रखेंगे, पिलोज़ कैसे रख सकते हैं, शीशा कैसा लगाना है, कहाँ पे लगाना है। तो हमें यूज़ करना है अपना to B H K plus जो एक लिविंग एरिया है या फिर आप स्टडी रूम मान लो। फिर थोड़ा बहुत सामान हम खरीद रहे थे तो उसका मैं क्लिप्स ले रही थी, और जहाँ भी मुझे मौका मिल रहा है वहाँ पे मैं अपनी क्लिप बनाने की कोशिश पूरी कर रही हूँ, बट लोग आए जा रहे हैं बीच बीच में। एनीवे ये टेबल चेयर का एक सेक्शन था, यहाँ पे इतने सारे टेबल चेयर है ना कि मतलब दिमाग ऐसे हिल गया। देख रहे हो आप, ऑलमोस्ट ट्वेंटी आइटम्स हैं इधर इधर में, और फिर उधर की तरफ भी जाओ, फिर वहाँ पे लास्ट आप लेफ़्ट में देखोगे तो चेयर सेक्शन है कि क्या कैसे कैसी चेयर्स हैं, वुडन, प्लास्टिक, स्टील, एवरीथिंग।
फिर थोड़ा सा हम आए क्रॉकरी वाले सेक्शन में, जहाँ पे मैं आके एकदम बह गई कि यार कितना सुंदर क्रॉकरी है और बिल्कुल महंगा नहीं है, तो दो दो पाउंड एक एक पाउंड का। तो जो हमारी आ, वो हैं मतलब सेरेमिक की या ग्लास की प्लेट्स हैं तो वो sixty nine cents seventy cents cents नहीं सॉरी पेनीज़ की हैं, ऐसे ऐसे करके हैं। बाकी एक पाउंड के दो पाउंड के बोल्स हैं जो वही इंडिया में आते हैं सौ रुपये के दो सौ रुपये के। क्वालिटी बेटर है Ikea की और ये है कि मतलब नाम है ना, ब्रांड है तो काफ़ी मतलब ऐसा है कि okay you can trust it. फिर ये वाला सेक्शन था पर्टिकुलरली जो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। इन्होंने बनाया था किसी को अगर कैफ़े खोलना है कॉम्पैक्ट तो उसका एक आइडिया। तो मुझे लगा जल्दी से इसकी वीडियो बना लो, ये तो ज़िंदगी में करना ही करना है एक बार, पता नहीं अभी कभी ये जब भी। बट येस, यहाँ पे मैं अपनी दीदी के साथ आई थी तो काफ़ी मज़ा लगा। मतलब यहाँ पे और भी सेक्शंस हैं फॉर your kitchen, तो मतलब देखते जाओ, मैं कितना ही बोलूँगी ना तो भी समझ नहीं आएगा क्योंकि एक एक चीज़ इतनी सुंदर है, इतनी डेलिकेट, इतनी प्यारी है कि I was like ये every time I entered a new place. और यहाँ पे आपको मेरे बालों के थोड़ा सा कलर दिख रहा होगा, जब धूप में जाती हूँ ना तो मेरे बाल के कलर ज़्यादा दिखता है। अब जैसे उन्होंने लिखा है कि अट्ठारह सौ पाउंड मतलब वन लाख एटी थाउजेंड में आपको ये प्रॉपर पूरा सेटअप मिल जाएगा, ठीक है। तो पूरा जो कमरा लगता है ना उस कमरे की एक एक्यूमुलेटिव कॉस्ट भी बाहर लिख देते हैं कि अगर आपको ये एग्जैक्ट कमरा कॉपी करना है तो डेढ़ लाख में बनेगा, दो लाख में बनेगा, किस में लगेगा। अब ये किसी की किचन थी जो कि इटालियन थी, काफ़ी ऐसे ऑथेंटिक वाली कि इधर से जाओ, अगर आप अब यहाँ से जाओगे राइट में, मैंने आपको पूरा पहले ये वाला दिखा दिया सेक्शन, छोटा सा चेयर है, एवरीथिंग is there. और डिटेल्स देखो कितना पर्टिकुलरली बनाया है उस चीज़ को, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ से राइट लेके अंदर जाऊँगी तो वहाँ पे एक छोटा सा फ्रिज का एरिया था, क्लीनिंग एरिया था, सब कुछ था। फिर ये किसी का रूम का सेक्शन बनाया है कि तीन सौ बाईस, तीन सौ उनतीस पाउंड का ये बेड है और बेड के साथ शायद मैट्रेस नहीं होता है तो वो अलग है। वो डिवाइडर देखो, अगर रूम में किसी को मतलब रूम के एक ही अगर स्टूडियो अपार्टमेंट है उसको डिवाइड करना है तो डिवाइडर काफ़ी सुंदर है। ये किसी छोटे बच्चे का रूम बनाया हुआ है तो इसलिए पूरा हैंसी, पूरा फेरी टेल वाला चीज़। बट मुझे ये राइट साइड में जो ऊपर थोड़ा बोहो डेकोरेशन था काफ़ी सुंदर लगा, like it went with my vibe. और फिर बहुत सारे ऐसे हैं। This is was my O O T D. मैंने एक सिंपल सा ऑलिव कलर का ड्रेस पहना था with a jacket and that was all. और मैंने एक ऑलिव और वाइट कलर के अपने जॉर्डन्स पहने थे, that was something which I was carrying all along. फिर ये दोबारा डिवाइडर यूज़ करा गया और किसी का कमरा बनाया था। और ये एक कमरा था जो कि स्टूडेंट का है, तो आपको दिख रहा है कि उस सामने उसका स्टडी टेबल है, डेस्क है, फिर इधर भी उसका एरिया है सारा मतलब, और थोड़ा क्रिएटिव भी है वो बंदा तो उसका थोड़ा सा एरिया वो वाला बनाया हुआ है राइट में। फिर ये वाला है किसी का, मतलब और ही डिटेल में मैं बता रही हूँ, तो बुक्स वुक्स का पूरा एक सेक्शन बनाया है कि भाई रात को लैंप में पढ़ना है या कुछ पढ़ना है, जो कि मुझे लगा कि काफ़ी वेल थॉट है। डिफरेंट डिफरेंट बेड्स हैं यहाँ पे, सबके प्राइजेस काफ़ी अलग होते हैं, सबकी बेडशीट्स अलग हैं, टाइल्स अलग हैं, सब कुछ everything will be very different. But कुछ कुछ चीज़ें तो मुझे जेन्युइनली ऐसा लग रहा था कि यार अभी ख़रीदवा दो, मुझे अभी घर लेके जाना है इन चीज़ों को। So everything was a very new experience all together. तो मैं बोलूँगी कि एक बार IKEA ज़रूर जाओ, क्योंकि ऐसा लगता है कि wow technology has gone so up, the brands have gone so up, and if they are telling you how to portray और let's say they giving ideas, तो वो गलत नहीं है। ये नहीं है कि आप कॉपी कर रहे हो, ये है कि आपको सोचने का और आइडिया मिल रहा है, because if you see it practically तो ज़्यादा समझ आता है चीज़ें, है ना। तो आप समझ सकते हो कि इतनी छोटी स्पेस को भी कितने प्यार से उन्होंने करा है। अब जैसे पूरा बेडरूम है सेवन फिफ्टी फाइव पाउंड्स में, सत्तर हज़ार में बना दिया इन्होंने। अब अंदर सब कुछ है, ऐसा नहीं है कि कुछ है या कुछ नहीं है, बट the point is कि हो सकता है थोड़ा सा सस्ता हो या फिर मटेरियल थोड़ा हल्का वाला यूज़ करो, क्योंकि सोफ़े ढाई लाख के भी आते हैं और एक लाख का भी आता है। Again me showing off my O T D, I don't know why, but yes. फिर मुझे आवाज़ आ गई थी और मैं चली गई थी। ये थोड़ा सा सेक्शन था जहाँ पे आपको स्टेशनरी भी मिलता है। हमने स्टेशनरी वाले सेक्शन इतना देखा नहीं, बट ये वाला पर्टिकुलरली पूरा वर्क स्टेशन मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगा, काफ़ी अच्छा लगा, तो मुझे लगा I can do that. अब मैं क्यों हंस रही हूँ I don't know. I said something which I have no clue about. Probably ये बोल रही थी इस सेक्शन में कि मैं इतना ज़्यादा थक गई हूँ कि पैर टूट रहे हैं और मुझे घर जाने का बहुत मन कर रहा है, but I can't do anything क्योंकि एक ही आउट स्टेशन है और एक जगह से ही बाहर जा सकते हो। ये आ गए हम क्रॉकरी वाले सेक्शन में, जहाँ पे सारी दुनिया के बर्तन, कैंडल्स, फ्लावर्स सेक्शन है। और ये मतलब ये पर्टिकुलर जो इतना सा एरिया है ना फ्लावर वाला, यहाँ पे मैंने चार चक्कर काटे हैं। I don't know why, क्योंकि मैं इतनी खुश थी, मुझे लग रहा था कि wow this is so nice.
ले तो मैं सकती हूँ बट मैं जितनी थक चुकी हूँ। मेरे को पूरे IKEA में सबसे अच्छी चीज़ लगी है पूरा ये सेक्शन, बट इतनी थक गई हूँ कि एक भी चीज़ लेने की हिम्मत ज़ीरो। आप जा रहे हैं IKEA से वापस, दिखाती हूँ कि क्या क्या समझ आया है। मिलते हैं कल। Thank you for watching, bye bye.